हेलो फ्रेंड्स, MerAyurved चैनल पे Dr.Bilal Ahmad Wani की बुक रिसर्च मेथोडोलॉजी का चैप्टर नंबर थ्री आज हम शुरू करेंगे। तो चलिए बुक ले आइए और स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर थ्री का नाम है प्रिपरेशन ऑफ रिसर्च proposal या प्रोटोकॉल। अब आप जो रिसर्च करेंगे उसका proposal जब आप देंगे कमेटी के सामने तो आप क्या प्रिपेयर करेंगे, कैसे उसको प्रिपेयर करेंगे। सबसे पहले देखिए, the key elements of research proposal are as under. Title, सबसे पहले आप टाइटल लिखेंगे अपने रिसर्च proposal का, जो कि फिफ्टी कैरेक्टर्स का होना चाहिए। Fewest possible words that adequately describe the content of the paper. सबसे मेन लाइन है कि आपका टाइटल कम से कम शब्दों का होना चाहिए और जो आपके आपके जो रिसर्च proposal का कंटेंट है उसको अच्छे से डिस्क्राइब करता हो। नेक्स्ट है हमारा एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट जो है उसका वो होना चाहिए हमारा विद इन two fifty to three hundred words, मतलब ढाई सौ से तीन सौ वर्ड्स का हमारा एब्स्ट्रैक्ट होना चाहिए। उसके बाद आता है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आप क्या देंगे, सफिशिएंट बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देंगे जो आप रिसर्च proposal दे रहे हैं उसका, और आपने ये पर्टिकुलर रिसर्च टॉपिक क्यों सेलेक्ट करा है इसको भी, मतलब आप ये भी इंट्रोडक्शन में लिखेंगे ताकि जो भी आपका इंट्रोडक्शन पढ़े उसको समझ में आ जाए कि आप ये रिसर्च proposal किस लिए, मतलब किस लिए दे रहे हैं या फिर आप ये रिसर्च क्यों कर रहे हैं। अब देखिए लिटरेचर रिव्यू, ये सारी चीज़ें हम पहले पढ़ चुके हैं बहुत ही डिटेल में, तो इसलिए सिर्फ थोड़ा सा देखेंगे यहाँ पे कि क्या होना चाहिए आपके रिसर्च proposal में। लिटरेचर रिव्यू, फिर aims and objective. The objective जो होना चाहिए आपका वो स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रिलीवेंट और टाइम बेस्ड। तो इन्होंने शॉर्ट फॉर्म दे रखी है उसकी स्मार्ट, मतलब स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रिलीवेंट और टाइम बेस्ड आपका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव होने चाहिए। मेथोडोलॉजी मतलब आपका क्या वर्क प्लान रहेगा, आप क्या मेथड आप यूज़ करेंगे अपनी रिसर्च में। फिर आता है स्टडी डिज़ाइन मेथोडोलॉजी के अंदर जो हम पहले पढ़ चुके हैं, जैसे observational, interventional, descriptive, analytic, cross sectional, longitudinal. Third, fourth, fifth और थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ हमने नहीं पढ़ी है, वो हम आगे पढ़ेंगे, जिसमें है क्रॉस सेक्शनल और लॉन्गिट्यूडनल, कोहोर्ट स्टडी और केस कंट्रोल स्टडी, कंट्रोल्ड और नॉन कंट्रोल्ड स्टडी, प्री क्लिनिकल और क्लिनिकल ट्रायल। फिर आता है हमारा स्टडी सब्जेक्ट का सिलेक्शन या फिर उसकी डेफिनेशन हम कैसे देंगे। तो हाउ मेनी सब्जेक्ट मतलब आपने कितना जो सैंपल लिया है वो कितने लोगों का लिया है, तो हो गया हमारा हाउ मेनी सब्जेक्ट। अब आप उसमें देखेंगे इंक्लूजन और एक्सक्लूजन क्राइटेरिया, मतलब आप अपने जो आपने सैंपल लिया है या जो आपने पॉपुलेशन ली है उसमें से आप किस किन लोगों को इंक्लूड करेंगे या फिर किन लोगों को एक्सक्लूड करेंगे। मान लीजिए आप डायबिटीज़ पे काम करना चाहते हैं तो आपने डायबिटीज़ के पेशेंट जो लिए हैं उसमें आपने इंक्लूजन क्राइटेरिया रख लिया कि जिसका मतलब फास्टिंग ब्लड शुगर इतने से इतने तक रहेगा या फिर इतना मैक्सिमम लिमिट रहेगा, उसको हम इंक्लूड करेंगे। और एक्सक्लूजन में आप लिख सकते हैं जिसको साथ में कोई कॉम्प्लिकेशन हो, डायबिटीज़ के साथ में कोई कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ हो, तो उसको आप एक्सक्लूड कर सकते हैं। ये सिर्फ मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, बाकी सबका अलग अलग क्राइटेरिया होता है इंक्लूजन का और एक्सक्लूजन का रिसर्च के अकॉर्डिंग।
मैकेनिज्म ऑफ सिलेक्शन, कैसे आप सेलेक्ट करेंगे, कौन सी पॉपुलेशन में से आप सेलेक्ट करेंगे। फिर है पोटेंशियली एलिजिबल सब्जेक्ट, जो एलिजिबल सब्जेक्ट होंगे आपके, उनको आप सेलेक्ट करेंगे, उसका एस्टिमेशन करेंगे कि आपने, आप जो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर रहे हैं उसमें से कितना आपके फॉलोअप कर सकते हैं या फिर कितने आपके ट्रीटमेंट को अच्छे से ले सकते हैं। फिर है estimate the proportion that will agree to participate. उसके बाद आप क्या करेंगे, पोटेंशियली एलिजिबल सब्जेक्ट्स मतलब आपने देख लिया कि हाँ ये जो सब्जेक्ट सब्जेक्ट्स हैं ये एक्टिव हैं, ये हमारे सैंपल बन सकते हैं या इस पॉपुलेशन में से हम इतने सैंपल को ले सकते हैं। फिर उसके बाद जितने पार्टिसिपेंट्स आपके एग्री करेंगे या फिर कंसेंट फॉर्म पे जो लोग साइन करेंगे वो हो जाएगा हमारा estimate the proportion that will agree to participate, कि आपकी रिसर्च पे पार्टिसिपेट करने के लिए कितने लोग तैयार हो गए हैं। इसके बाद आता है data management and statistical analysis. अब इसमें क्या है, procedure for coding and entering data into computers. अब जो हम डाटा लेंगे, स्टैट्स में जो डाटा लेंगे, मान लीजिए आपने क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों मेजरमेंट कर लिए, मतलब आपने जो है जो सिम्टम्स के अकॉर्डिंग डाटा ले लिए उसके, और जो आपकी इन्वेस्टिगेशंस हुई उसके अकॉर्डिंग आपने डाटा कलेक्ट कर लिए, तो उसकी कोडिंग होती है। जैसे आप सिम्टम्स को क्या करेंगे, माइल्ड और मॉडरेट और सीवियर ऐसे करके जो है ग्रेडिंग करते हैं, फिर वो डाटा के रूप में आ जाता है, तो उसको बोलते हैं हम कोडिंग, या फिर उसको कंप्यूटर में एंटर करना, वो हो जाएगा entering of data into computer. फिर completeness and accuracy of the information, कि आपकी जो इंफॉर्मेशन है मतलब डाटा है वो बिल्कुल एक्यूरेट है, उसके लिए स्टैटिस्टिकल एनालिसिस यूज़ होता है। How the result will be displayed, आप कैसे रिजल्ट को डिस्प्ले करेंगे, डायग्रामेटिकली करेंगे, ग्राफ से करेंगे, वो चीज़ भी इसमें आ जाएगी। Statistical test to be carried out in order to test each of the stated hypothesis. अब इसके बाद आप टेस्ट अप्लाई करेंगे, जो हम स्टैट्स में पढ़ेंगे आगे जाके, टेस्ट अप्लाई करेंगे, जैसे कि आप जिस तरीके के भी आपके ग्रुप होंगे उस हिसाब से आप टेस्ट लगा के और अपना रिजल्ट निकालेंगे। फिर है सेफ्टी कंसिडरेशन, कि आपने जो प्रोसीजर जो इंक्लूड करा है या फिर उसका कोई एडवर्स इवेंट होगा, अगर मान लीजिए आपके रिसर्च में कोई आपका रिस्क हो गया या फिर कोई एडवर्स इवेंट सामने आया, तो आप उसको भी अपना जो है डॉक्यूमेंटेड करेंगे, उसको भी उसको भी अच्छे से रिकॉर्ड करेंगे। क्वालिटी एश्योरेंस में जीसीपी, ये हम लास्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं, वो फॉलो होना चाहिए। Expected outcome of the study, जो आपने आउटकम सोचा है उसके हिसाब से जो है आप स्टडी, मतलब सिर्फ ये नहीं कि आपने उसको पब्लिकेट कर दिया फिर पब्लिकेशन में डाल दिया, बल्कि वो कैसे हेल्थ केयर को इफ़ेक्ट करेगी वो भी आपको देखना पड़ेगा। डिस्कशन, आपका रिजल्ट कैसा भी आए, पॉसिबल नेगेटिव आए या फिर पॉजिटिव आए, उसके ऊपर डिस्कशन होना चाहिए। कंक्लूजन मतलब आप जो नेसेसरी जो चीज़ें आपकी निकल कर आई हैं, नेसेसरी फैक्ट्स आपके निकल कर आए हैं, वो कंक्लूड करना। समरी, आपका पूरा जो आपने रिसर्च करी है उसकी पूरी समरी देना, समरी होती है। फिर है एथिकल इश्यूज, कोई आपने क्या क्या मतलब एथिकल इश्यूज़ क्या प्रोटोकॉल फॉलो करा वो सारा बताना है और इन्फॉर्म्ड कंसेंट के बारे में भी इसमें लिखना पड़ेगा। इन्फॉर्म्ड कंसेंट फॉर्म भी आप अटैच करेंगे। बजट अगर आपके इंस्टीट्यूट आपको बजट दे रहा है आपकी रिसर्च के लिए तो उसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। रेफरेंसेस जहाँ जहाँ से आपने जो भी चीज़ रेफर करी है, जो भी बुक या फिर जो भी साइट या फिर जो भी जर्नल आर्टिकल, वो सारे रेफरेंसेस में आएंगे आपके। रेफरेंसेस का यहाँ पे जैसे फॉर्मेट दे रखा है, name of author, title of article, name of journal, year, date and page number. ये नेक्स्ट चैप्टर जब हम पढ़ेंगे उसमें बहुत अच्छे से आपका दे रखा है कि आप रेफरेंसिंग, साइटेशन और बिब्लियोग्राफी कैसे लिखेंगे और उसके कौन कौन से सिस्टम होते हैं जो कि एग्जाम में बहुत ज़रूर, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको ज़रूर पढ़ के जाना है। तो अभी हम इसको यहाँ पे छोड़ देते हैं कि रेफरेंस को पढ़ेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर में। अब है रिसर्च प्रोटोकॉल फॉर्मेट। जो रिसर्च प्रोटोकॉल फॉर्मेट होता है उसको हम बोलते हैं blue print of the plan, कि आपके प्लान का ब्लू प्रिंट क्या है। इसमें वही है, देखिए फिर से title page, abstract, introduction, aims and objective, method, result, discussion, conclusion, references, appendix और बिब्लियोग्राफी। जिन लोगों ने थीसिस बना चुके हैं जो लोग, या फिर थीसिस अपने सिनॉप्सिस भी जो लोग सबमिट कर चुके हैं, उनको ये सारी चीज़ें अच्छे से पता होगी कि कैसे लिखना होता है या फिर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करनी होती है। अब आता है E M R Ayush scheme. The Department of Ayush has introduced a scheme of extramural research in addition to the intramural research undertaken by the research set up by the Ministry of Health and Family Welfare three decades ago. तो अब आप देखेंगे कि ई एम आर जो स्कीम है वो Ministry of Health and Family Welfare संभालता है या फिर वही उसको उसके अंडर में आती है हमारी ई एम आर स्कीम या I am R scheme दोनों। तो ये ध्यान रखना है। इसका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव क्या है ई एम आर स्कीम का? Development of R and D based AYUSH drugs, मतलब रिसर्च और डेवलपमेंट बेस्ड आयुष ड्रग्स जो है हमारी उसका डेवलपमेंट ज़्यादा से ज़्यादा हो। Generate data on safety, standardization and quality control. जो भी आप रिसर्च कर रहे हैं उसके ऊपर जो डाटा आ रहा है वो सेफ्टी, स्टैंडर्डाइजेशन और क्वालिटी कंट्रोल उसमें दिया गया है कि आप कितनी सेफ्टी है रिसर्च में, या फिर आ, क्या स्टैंडर्डाइजेशन होगा, मतलब क्या प्रोटोकॉल आप देंगे या फिर क्या क्वालिटी कंट्रोल होगा। Develop evidence based support on efficacy of AYUSH drugs. AYUSH drug की कितनी एफिकेसी है इसको भी पूरा डॉक्यूमेंटेड करना, इसका भी पूरा डाटा निकाल के लेकर आना, ये भी हमारा E M R Ayush scheme के अंडर आएगा। एंकरेज रिसर्च, रिसर्चेस को एंकरेज करना जो आयुष मिनिस्ट्री ने स्टार्ट कर दिया है, मतलब रिसर्च को एंकरेज डिफरेंट फील्ड्स में आपने अपने आप क्या क्या रिसर्च करना चाहते हैं उसको बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन दिया जा रहा है आजकल कि आप रिसर्चेस करें। फिर है generate data on heavy metals, pesticide residue, microbial load, safety, toxicity etcetera in the raw drug. Six है develop AYUSH product having intellectual property right. अब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट मतलब जिसे आप ऐसे प्रोडक्ट बनाएं आयुष प्रोडक्ट जिस पे हम जो है अपना पेटेंट ले सकें। इस सिक्स पॉइंट का मतलब यही है कि आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट उस पर क्लेम कर सकें, ऐसे आयुष प्रोडक्ट्स को डेवलप करना।
Potential human resources in AYUSH system. अब जो ह्यूमन रिसोर्सेज पोटेंशियल है, मतलब जिनमें काबिलियत है आयुष सिस्टम के अंदर बैठकर रिसर्चेस करने की, उसको आप जो है आ, मतलब उसको और भी एक्सपर्टाइज करके और उसे बढ़ावा देना रिसर्च के लिए। Joint research venture among AYUSH department and other organisation institute. अब जो क्या है ज्वाइंट रिसर्च वेंचर, मतलब आप जो एसोसिएटेड इंस्टीट्यूट्स हैं आयुष के अलावा उनके साथ भी आप वेंचर करके और अपनी रिसर्च कर सकते हैं। फिर इसके आगे जो है scope of application, priority areas of research in Ayurveda, इसमें कुछ एग्जाम बेस्ड इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। फिर इसके बाद आता है E M R AYUSH scheme as model for preparation of research proposal, eligibility of grant in aid. इसमें यह आता है कि अगर आप रिसर्च करना चाहते हैं तो आपको एड भी मिलती है, जो कि इंस्टीट्यूट या फिर ऑर्गेनाइजेशन अपनी तरफ से एक proposal भेजेगा कि हम ये रिसर्च करना चाहते हैं ई एम आर को या फिर आयुष वालों को। फिर उसके बाद वो आपको पूरी रिसर्च आपकी पढ़ के या फिर आपका देख के कि वो हेल्थ में कितना बेनिफिट करेगा या फिर लोगों को कितना बेनिफिशियल होगा आपकी रिसर्च, उसके हिसाब से आपको एड एड ग्रांट की जाएगी, मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट भी आपको दिया जाएगा। ये पूरा वेरिफिकेशन होता है, जैसे वेरिफिकेशन ऑफ क्रेडेंशियल्स कि आपके verification of individual, organisation, laboratory, जो भी मतलब जिस ऑर्गेनाइजेशन से आपकी रिसर्च proposal गया है और जिसने भी उस ऑर्गेनाइजेशन में से रिसर्च proposal दिया है उस इंडिविजुअल की ऑर्गेनाइजेशन की या फिर लेबोरेटरी की, सबका अच्छे से वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही आपको ग्रांट मिलती है। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड, मतलब अगर आपको ग्रांट चाहिए तो क्या इंफ्रास्ट्रक्चर आपका रिक्वायर होगा। सबसे पहले in case of clinical research, अगर आप क्लिनिकल रिसर्च के लिए एड मांग रहे हैं तो ओपीडी और आईपीडी होनी चाहिए और लेबोरेटरी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। और अगर आप सेफ्टी और स्टैंडर्डाइजेशन स्टडी करना चाहते हैं तो आपकी लेबोरेटरी फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए और एनिमल हाउस होना चाहिए आपके ऑर्गेनाइजेशन में। फिर इन्वेस्टिगेटर जो है, मतलब जो रिसर्च करेंगे उनकी जो अगर आप ग्रांट चाहते हैं ई एम आर स्कीम के अंडर, तो उसमें आपको क्या चाहिए, वन प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर होना चाहिए और वन और टू को इन्वेस्टिगेटर होने चाहिए। Mode of application for grant in aid under extra mural scheme में आप क्या इसको अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इन्होंने पूरा जो है अपना वो दे रखा है कि रिसर्च proposal आप सबमिट कर सकते हैं इस एड्रेस पे सी सी आर एस के। और ना इधर जो लाइन है ये देखिए, project proposal should be prepared in format for application enclosure at annexure two of AYUSH P D F file. तो एनेक्सचर टू में जो है वो ग्रांट इन एड के बारे में दे रखा है, एक्स्ट्रा म्यूरल स्कीम के बारे में, ये याद रखिएगा कि एनेक्सचर टू जो है आयुष का वो है grant in aid for E M R scheme. अब सेक्शन ए में जनरल जो एनेक्सचर टू है उसमें क्या दे रखा है, सिर्फ मोटा मोटा ये पढ़ लेते हैं सुपरफिशियल। जैसे सेक्शन ए में दे रखा है general information of project, section B में biodata of P I and co I, मतलब प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर और को इन्वेस्टिगेटर। सेक्शन सी में brief summary of the project देना है आपको। सेक्शन डी में detail protocol of the study आपको देनी है।
अब the protocol and research plan are to be prepared as per guidelines for methodology and research and evaluation of traditional medicine. अब आप जो अपना रिसर्च प्लान दे रहे हैं या फिर आप जो रिसर्च प्लान प्रिपेयर करके दे रहे हैं वो किस तरीके से तैयार होना चाहिए कि guidelines for methodology and research and evaluation for traditional medicine W H O two thousand one की जो गाइडलाइंस हैं उसके अकॉर्डिंग आप अपने प्रोटोकॉल को तैयार करके सबमिट कर सकते हैं। A certificate of clearance of IEC और IAEC is to be enclosed with the application form. ये आपको पता ही है कि IEC इंस्टीट्यूशनल एथिकल कमेटी या फिर इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमेटी, अगर आप एनिमल पे कर रहे हैं तो एनिमल एथिकल कमेटी और ह्यूमन ट्रायल कर रहे हैं तो इंस्टीट्यूशनल एथिकल कमेटी का जो सर्टिफिकेट आपके रिसर्च proposal को करने से पहले, मतलब रिसर्च स्टार्ट करने से पहले जो कमेटी ने पास दिया है आपको सर्टिफिकेट, वो सर्टिफिकेट भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना है। अब evaluation and screening of the proposal. अब इवेल्युएशन और स्क्रीनिंग कौन करेगा proposal की, जो आपने proposal भेज दिया है। Internal scrutiny committee ISC will examine the proposal within a month after receiving the proposal. आपने proposal भेज दिया तो जो इंटरनल स्क्रूटिनी कमेटी होती है वो एक मंथ के अंदर आपके proposal को एग्जामिन करती है। Proposal complete in all respect will only be placed before project evaluation committee. अब आईएससी क्या करती है, एक मंथ में आपके proposal को रिसीव करके एग्जामिन करेगी। अगर आपका proposal उसको सही लगा, मतलब सारे प्रोटोकॉल्स अगर पूरे कर रहा है, तो उसके बाद आपका जो proposal है वो प्रोजेक्ट इवैल्यूएशन कमेटी के सामने, पीईसी के सामने रखा जाता है। पीईसी उसका थॉरो इवैल्यूएशन करती है और फिर जो है उसको आगे रिकमेंड कर दिया जाता है प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी के कमेटी के लिए, पीएसी के लिए, ताकि वो उसको आगे अप्रूव कर सके और फंड उसके लिए सैंक्शन कर सके। तो सबसे पहले आईएससी के पास जाएगा, फिर पीईसी के पास जाएगा और उसके बाद जाएगा पीएसी के बाद। अब देखिए इसमें कंपोजिशन ऑफ पीईसी, इसमें जो इंपॉर्टेंट है बस वही है, सारे कंपोजिशन याद करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। कंपोजिशन ऑफ पीईसी में क्या है, जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ आयुष रहेंगे चेयरपर्सन, और कंपोजिशन ऑफ पीएसी मतलब जो रिकमेंड करेगा और जो फंड के लिए अप्रूव करेगा वो होता है पीएसी। इसमें सेक्रेटरी आयुष जो हैं वो चेयरपर्सन होंगे और जॉइंट सेक्रेटरी आयुष जो होंगे, जो ईएमआर से कंसर्न होंगे, ठीक है, वो होंगे इनके मेंबर। अब guidelines for toxicity investigation of herbal medicine. अब पहले इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, जो ईएमआर वाली जो स्कीम है, अगर आप ग्रांट चाहते हैं तो हो गया हमारा एनेक्सचर टू में आयुष के, और ये वाला जो है टॉक्सिसिटी इन्वेस्टिगेशन होगा annexure four of EMR AYUSH scheme, तो ये याद रखिएगा। इसके बाद जो हम पढ़ने वाले हैं एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट और ये सारी चीज़ें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले आता है हमारा एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट। ये क्या है, आ, ये जो है आ, हम जो टॉक्सिसिटी टेस्ट पढ़ रहे हैं ये एनिमल स्पीसीज पे किया जाएगा, टॉक्सिसिटी चेक करने के लिए आपकी ड्रग की, कि कितनी ड्रग डोज आपकी टॉक्सिक, मतलब टॉक्सिक लेवल देखा जाएगा कि कितनी ड्रग ड्रग डोज जो है आपकी लीथल होगी या फिर टॉक्सिक होगी किसी भी स्पीसीज के लिए। तो अगर हम एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट करते हैं तो उसमें हम एनिमल स्पीसीज लेंगे दो, ठीक है, एक होगा उसमें रोडेंट और दूसरा होगा हमारा नॉन रोडेंट। तो एक स्पीसीज होगी रोडेंट और एक स्पीसीज होगी हमारी नॉन रोडेंट। अब इसमें से सेक्स कौन सा लेंगे, One of the species males and female should be used, मतलब दोनों में से at least in at least one of the species, दोनों स्पीसीज में से एक में मेल और फीमेल यूज़ होने चाहिए, ठीक है। नंबर ऑफ एनिमल्स कितने लेंगे आप देखिए, दो स्पीसीज ली थी जिसमें से रोडेंट में हम लेंगे at least five animal पर सेक्स, ठीक है, और नॉन रोडेंट में लेंगे at least two animal पर सेक्स इन ईच ग्रुप। अब आप देखिए ग्रुप आप खुद बना सकते हैं इसमें कि आप अपने ग्रुप में कितने एनिमल्स रखना चाहते हैं। तो अगर आपने मान लीजिए दस, दस दस का ग्रुप बनाया है, ठीक है, रोडेंट का आपने बनाया दस दस का ग्रुप और नॉन रोडेंट का भी आपने दस दस का ग्रुप बनाया। तो अगर आपने रोडेंट का दस का ग्रुप बनाया है, दस और दस मतलब बीस टोटल रोडेंट लिए हैं, तो at least five animal पर सेक्स इन ईच ग्रुप, मतलब फाइव एनिमल हर सेक्स के ईच ग्रुप में, मतलब दस दस का अगर ग्रुप है तो पाँच मेल और पाँच फीमेल ऐसे होना चाहिए। तो route of administration ordinary oral route या फिर पेरेंटल रूट, दोनों रूट हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। डोज लेवल क्या है इसमें, a sufficient number of dose level should be used in rodents to determine the approximate lethal dose. अब देखिए इसमें नॉन रोडेंट में हम जो यूज़ कर रहे हैं वो हम आ, सबसे पहले रोडेंट देखिए, रोडेंट में हम जो डोज यूज़ कर रहे हैं वो लीथल डोज देखने के लिए यूज़ कर रहे हैं, मतलब उसको इतनी डोज दी जाएगी कि उस आ, कि ये पता लगाने के लिए कि कितनी लीथ, लीथल डोज की अमाउंट होगी। और जो नॉन रोडेंट में है हम उसमें ऑब्जर्व करेंगे ओवर्ट टॉक्सिक साइन, मतलब अगर टॉक्सिसिटी आ रही है किसी भी चीज़ की या फिर किसी भी ड्रग की, तो उसके साइंस जैसे ही शुरू होंगे वो हो जाएगा हमारा ऑब्जर्वेशन करेंगे उसका overt toxic sign. Lethal dose होती है कि किसी को मारने वाली जो डोज हो गई वो हो गई लीथल डोज, किसी की जान जा सकती है वो होती है हमारी लीथल डोज। और टॉक्सिक होती है कि आप उसके साथ कोई कॉम्प्लिकेशन आ गई, कोई टॉक्सिक्स पैदा हो गए उसके साथ अगर आपकी डोज से, तो होती है हमारी टॉक्सिक साइन, मतलब वो आपके लिए खतरनाक भी हो सकती है और लीथल तो है वो मृत्युकारक है ही। तो टॉक्सिक साइंस होंगे, मतलब कोई भी अगर टॉक्सिक टॉक्सिसिटी की अगर आपको साइन दिख रहे हैं तो वो हो जाएगा हमारा नॉन रोडेंट में हम टॉक्सिक साइन देखेंगे और रोडेंट्स में हम देखेंगे लीथल डोज। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। Frequency of administration one और more doses during twenty four hour period, और ड्यूरेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारी रहेगी सेवन टू फोर्टीन डेज। फिर है लॉन्ग टर्म टॉक्सिसिटी टेस्ट। पहले था हमारा एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट, अब लॉन्ग टर्म टॉक्सिसिटी टेस्ट के लिए हम कैसे एनिमल स्पीसीज यूज़ करेंगे, इसमें भी दो स्पीसीज यूज होंगी, रोडेंट और नॉन रोडेंट। सेक्स इसमें क्या होगा, normally same number of male and female animal should be used. Number of animal rodent में इसमें होगा at least ten males and ten females in each group, और पहले वाले में क्या था, फाइव मेल था उसमें, मतलब five of each sex in each group. Non rodent में at least three males and three females in each group. अब इसमें रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, normally the expected clinical route of administration should be used, मतलब जिस जिस तरीके की आप रिसर्च करना चाहते हैं या फिर ओरल या पेरेंटल, जो भी आपकी रिसर्च जिस टाइप की होगी उस टाइप की आप एक्सपेक्टेड क्लिनिकल रूट, मतलब जो भी एक्सपेक्टेड है आप वो क्लिनिकल रूट आप एडमिनिस्टर के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें जो टेबल है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे expected period of clinical use और administration period for the toxicity study. अब आप किसी को क्लिनिकली अगर आप कोई स्टडी कर रहे हैं तो आप उसको क्लिनिकल यूज़ मतलब होता है कि आप मान लीजिए किसी को कोई डिसीज़ है और आप उसके क्लिनिकल स्टडी कर रहे हैं या फिर उसको क्लिनिकल यूज़ के लिए आप ड्रग दे रहे हैं तो इसका मतलब उसके सिम्टम सबसाइड हो गए, उसका डिसीज़ ठीक हो गया। तो वो होता है हमारा क्लिनिकल यूज़ के लिए एक्सपेक्टेड पीरियड। मान लीजिए आपने डायबिटीज़ लिया और आपने अपना जो एक्सपेक्टेड पीरियड रखा क्लिनिकल यूज़ का दो महीने मतलब दो महीने में जो है उसके डायबिटीज़ के सिम्टम्स जो है कंट्रोल हो जाएँगे। अब है administration period for toxicity study. अगर आप अपनी ड्रग का टॉक्सिसिटी स्टडी करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, दो महीने से भी आगे उसका यूज़ करते जाएँगे तब तक कि उसका टॉक्सिसिटी लेवल ना आ जाए। तो ये होता है हमारा administration period for toxicity study. और क्लिनिकल यूज़ के लिए होता है कि आपने उसके जो डिसीज़ था या फिर जिस पे आप रिसर्च करना चाहते हैं, जिस भी डिसीज़ पे, उसके अगर आपने सिम्टम्स को सबसाइड कर दिया या फिर उसमें अगर आपको इंप्रूवमेंट लगता है तो होता है expected period of clinical use. इसमें देखिए सिंगल एडमिनिस्ट्रेशन और repeated administration for less than one week. अगर आप clinical expected period of clinical use अगर आप देख रहे हैं तो अगर आप सिंगल एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं या फिर रिपीटेड एडमिनिस्ट्रेशन भी करते हैं अपनी ड्रग का एक वीक से कम के लिए, तो उसकी अगर आप टॉक्सिसिटी स्टडी करेंगे, उसी ड्रग की टॉक्सिसिटी स्टडी जो होगी वो दो वीक से एक मंथ तक होगी। अगर आप रिपीटेड एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं between one week to four week, मतलब अगर आप अपनी डोज को जो ड्रग है उसका उसको रिपीट में देंगे एक वीक से चार वीक तक, तो उसकी जो टॉक्सिसिटी स्टडी होगी वो चार वीक से तीन मंथ तक करेंगे आप। मतलब आपकी ड्रग जो है अगर आप चार वीक के बाद देना, चार वीक तक आपने दी है तो हो जाएगा हमारा क्लिनिकल यूज़ कि आपने जो है क्लिनिकल मतलब आप जो है उसके जो भी कोई डिसीज़ है उसको सबसाइड करने के लिए यूज़ कर रहे हैं तो चार वीक तक करेंगे। अगर आप उसी ड्रग का टॉक्सिसिटी स्टडी करना चाहते हैं तो उसे चार वीक से ज़्यादा आप यूज़ करेंगे और चार वीक से थ्री मंथ्स तक आप यूज़ करेंगे। फिर repeated administration of six month, मान लीजिए आपकी कोई क्लिनिकल स्टडी जो है वो सिक्स मंथ तक चल रही है, उसी ड्रग की टॉक्सिसिटी स्टडी आपकी चलेगी थ्री टू सिक्स मंथ। फिर long term repeated administration for more than six month, अगर आप लॉन्ग टर्म रिपीटेड एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं अपनी ड्रग का सिक्स मंथ से ज़्यादा के लिए, तो उसका टॉक्सिसिटी स्टडी जो है वो नाइन टू ट्वेल्व मंथ्स तक चलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा। डोज लेवल है group receiving at least three different dose level should be used. अब है ऑब्जर्वेशन एंड एग्जामिनेशन, क्या आप ऑब्जर्व करेंगे, कैसे एग्जामिनेशन करेंगे जो आपने टेस्ट कर लिया उसके बाद। General science, body weight, food and water intake देखेंगे, हेमाटोलॉजिकल एग्जामिनेशन कर लेंगे, रीनल हेपेटिक फंक्शन टेस्ट करेंगे या फिर अदर फंक्शन जैसे ईसीजी हो गया, विजुअल ऑडिटरी टेस्ट हो गया, ये सारे आप अपने सैंपल पर चेक कर सकते हैं, एग्जाम कर एग्जामिनेशन कर सकते हैं। तो ये चैप्टर नंबर जो था हमारा थ्री यहीं पे ख़त्म हुआ। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, जो एग्जाम में आने वाले पॉइंट्स थे वो सारे मैंने आपको बता दिए। हाईलाइट्स हाईलाइट भी कर रखे हैं और अलग से मार्क भी कर रखे हैं। तो आज के लिए केवल इतना ही। Thank you.